नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Target TET 1 पे। मैं हूं अमृता और आज हम बात करने वाले हैं केमिकल इक्वेशंस के बारे में। तो गाइस, ये जो टॉपिक है ये TGT science का टॉपिक है और आज से आ, हम स्टार्ट करने वाले हैं TGT science की क्लासेस। तो आज हम chemistry पढ़ने वाले हैं, फिर नेक्स्ट क्लास आपकी chemistry के बाद बायोलॉजी और उसके बाद फिजिक्स, ऐसे करके सिक्वेंशियली हम एक एक टॉपिक को कवर करेंगे। तो बेसिकली आप जो चीज़ें देखेंगे जो आपके एग्जाम्स में आने वाली हैं उन चीज़ों को हम काफ़ी बेसिक से यहाँ पे स्टडी करेंगे। तो एक एक टॉपिक जो आप सबके लिए जो इम्पोर्टेंट है और जिन लोगों ने बेस, जिनका बेस क्लियर नहीं है वो भी यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं TGT science की प्रिपरेशन कर रहे हैं और चाहते हैं कि इस जो छोटे छोटे टॉपिक्स हैं जो आपसे छूट गए हैं उन्हें दोबारा स्टडी करें और काफ़ी डीप में स्टडी करें, पर गाइस टाइम टाइम आपको देना पड़ेगा यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि हम चीज़ें बिल्कुल बेसिक से पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं TGT science की क्लासेस में तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज्वाइन कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाइएगा, जिसके थ्रू आप अब लेटेस्ट अपडेशन को अपने यूट्यूब चैनल पे देख सकते हैं। तो चलिए टॉपिक पे आते हैं अपने। आज का टॉपिक है हमारा केमिकल इक्वेशन। तो बिफोर that हम स्टडी कर लेते हैं what is difference between physical and chemical change. तो गाइस, टर्म आपने काफ़ी सुना होगा फिजिकल और केमिकल चेंजेस के बारे में। तो सबसे पहले स्टडी करते हैं फिजिकल चेंज। तो फिजिकल चेंज मीन्स what, ये दो नाम से बना हुआ है, दो टर्म से बना है, फिजिकल और चेंज। फिजिकल मीन्स what, जो भी चीज़ आपको विजिबल होती है, जिन्हें आप देख सकते हो, that is physical. Change means होता है बदलाव, ठीक। तो फिजिकल चेंजेस मीन्स what, जो तीन प्रॉपर्टी हैं that is melting, boiling and condensation. तो किसी भी चीज़ के साथ में कोई भी चीज़ अगर मेल्ट हो जाती है यानी कि गल जाती है, बॉयल हो जाती है और कंडेंस हो जाती है, तो ये तीनों जो प्रॉपर्टी है ये फिजिकल चेंज के साथ में जुड़ी हुई है, ठीक। फॉर एग्जांपल, कोई ए सब्सटेंस है और वो बी सब्सटेंस में कन्वर्ट हो गया एक चेंज के बाद में, केमिकल चेंज के बाद में। अब दोबारा से अगर ये सब्सटेंस बी से ए में कन्वर्ट हो जा रहा है तो ये कहलाएगा आपका फिजिकल चेंज। फॉर एग्जांपल, बर्फ़ का टुकड़ा, ठीक है, बर्फ़ का टुकड़ा आपके पास है तो अच्छा, जब बर्फ़ का टुकड़ा हम पढ़ रहे हैं तो यहाँ पे एक चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि जो बर्फ़ है या जो वाटर है उसकी मैक्सिमम डेंसिटी होती है चार डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पे। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि बर्फ़ का जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो कितना होता है तो ज़ीरो डिग्री सेल्सियस, और बॉइलिंग पॉइंट होता है वाटर का तो कितना होता है हंड्रेड डिग्री सेल्सियस। तो ये कॉमन चीज़ें थी, सभी को पता होगा, लेकिन जिनको नहीं पता है उनके लिए था। तो बर्फ़ है जैसी और उसको आपने फ्रीज़र से निकाल के एटमॉस्फेयर में रख दिया। अब क्या हुआ, ये जो बर्फ़ था उसके अंदर जो बॉन्डिंग थी, जो वाटर मॉलिक्यूल्स के बीच में जो बॉन्डिंग है वो टूटना स्टार्ट हो गई, क्योंकि हीट एक टाइप की जो एनर्जी होती है, हीट एनर्जी, वो इस सिस्टम को मिली, यानी कि बर्फ़ के सिस्टम को मिली और ये बॉन्डिंग टूटना स्टार्ट हो गई। अब क्या हुआ कि जो सॉलिड है, जो बर्फ़, वो धीरे वो धीरे धीरे कन्वर्ट हो जाता है लिक्विड में, यानी कि पानी में।
अच्छा, अब ये फिजिकल चेंज कैसे है? आप दोबारा पानी को अगर चाहें तो फ्रीज़र में रख कर और दोबारा बर्फ़ में कन्वर्ट कर सकते हैं ना। तो ये जो आपका प्रोसेस है this is called physical change. I hope आपको इतना क्लियर हुआ होगा। तो फिजिकल चेंज मीन्स व्हाट? किसी भी चीज़ की फिजिकल जो कैरेक्टरिस्टिक है उसमें चेंज कर देना या बदलाव कर देना, यानी कि उसके शेप में, ठीक है, और उसकी, अ, उसके साइज़ में कन्वर्ट, कन्वर्ट कर देना, ठीक है। फॉर एग्जांपल आपके सामने एक पेपर है, ठीक है, ए फोर साइज़ का पेपर, और उसको आपने क्या करा, मोड़ दिया, तो now it turns it no into a small ball. तो ये हुआ आपका फिजिकल चेंज, ठीक। तो ये हुआ आपका फिजिकल चेंज। आई होप इतना क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट पे आते हैं केमिकल चेंज के बारे में। तो guys chemical change means what? बिल्कुल उल्टा फिजिकल चेंज का। तो फिजिकल चेंज मीन्स हमने अभी देखा कि जो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ है, यानी कि शेप या फिर साइज़ में चेंज कर देना, ये कहलाता है आपका केमिकल, अ, फिजिकल चेंज। लेकिन केमिकल चेंज मीन्स होता है कि क्वालिटी में ही चेंज कर देना। कैसे? तो यहाँ पर केमिकल चेंज में आप देखेंगे कि जो एटम्स होते हैं रिएक्टेंट्स के, वो टूटते हैं, और जो बॉन्ड्स हैं, बॉन्ड्स हैं वो टूटते हैं, जो पुराने बॉन्ड्स हैं सब्सटेंस के वो टूटते हैं, नए बॉन्ड्स बनते हैं, और जो एटम्स हैं, अ, वो अपना जगह छोड़कर दूसरी जगह पे शिफ्ट हो जाते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल अभी हमने पेपर का एग्जांपल दिया था कि आपने एक पेपर लिया, ठीक है, ए फोर साइज़ का, और उसे आपने कस के मरोड़ दिया और वो एक बॉल में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। ये तो आपका हुआ था फिजिकल चेंज, क्योंकि आप दोबारा से पेपर को खोल के एक पेपर में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है, ए फोर साइज़ का ही था, ठीक है। या, या फिर इसको छोड़ दीजिए, अगर आपने एक पेपर लिया उसको छोटे-छोटे टुकड़ों में काट दिया, ठीक है, वो करा, या फिर आपने पेपर को जला दिया, ये जो पेपर है इसके नीचे आपने स्पिरिट लैम्प लगाकर इसको जला दिया। दोनों में अंतर देखिएगा, जब आपने पेपर को मोड़ा तो एक बॉल में कन्वर्ट हो गया था ये अभी पेपर, और इसको आप खोल कर दोबारा प-, पेपर में कन्वर्ट कर सकते हैं, तो ये आपका फिजिकल चेंज हुआ। लेकिन जब आपने पेपर को जलाया तो ये जलने के बाद ये राख में कन्वर्ट हो गई, ठीक है ना, और राख है जो आप उससे दोबारा पेपर नहीं बना सकते, तो ये क्या कहलाएगा आपका केमिकल चेंज, ठीक। अच्छा, बल्ब का जलना, बहुत लोग को यहाँ पे कंफ्यूजन रहती है कि बल्ब का जलना क्या है, केमिकल या फिजिकल चेंज। तो गाइज एक चीज़ आपको क्लियर होनी चाहिए कि बल्ब जलता कैसे, प्रोसेस आपको पता होना चाहिए। ये बल्ब है, ठीक, ये जलता कैसे है, इसको इलेक्ट्रिकल एनर्जी प्रोवाइड करी गई, ठीक है। तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी जब काफ़ी देर तक बल्ब जलता है तो बल्ब हीट भी तो हो जाता है ना, वो रोशनी देता है। तो यहाँ पे आपने देखा कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाती है, that is heat energy plus light energy. अब क्या आप दोबारा रोशनी जो है या जो बल्ब की जो हीट है उससे दोबारा इलेक्ट्रिक एनर्जी कन्वर्ट कर सकते हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं बना सकते। इसलिए आपका बल्ब जलना जो है क्या कहलाएगा, केमिकल प्रोसेस, ठीक। बर्फ़ का पिघलना जिस तरीके से फिजिकल चेंज था, तो यहाँ पर आपने देखा, सॉरी, बर्फ़ का पिघलना जिस तरीके से फिजिकल चेंज था, उसी तरीके से बल्ब का जलना एक केमिकल चेंज कहलाता है, ठीक है।
और सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है देखिए हमारे सामने जो आप डे टू डे लाइफ में देखते हैं, आयरन यानी कि एफ ई, सॉरी आयरन यानी कि एफ ई जब रिएक्ट करता है एटमॉस्फेरिक मॉइस्चर के साथ में तो बनाता है रस्ट यानी कि जंग, जो आपने अपने डे टू डे लाइफ में देखा होगा। तो ये होता कैसे है, जब आयरन यानी कि जो लोहा है उसे आप एटमॉस्फेयर में खुले में रख देते हैं या पानी में रख देते हैं तो कुछ समय बाद क्या होता है कि पानी के साथ में आयरन रिएक्ट कर जाता है और बनाता है आयरन ऑक्साइड, और यही आयरन ऑक्साइड या फेरिक ऑक्साइड कहलाता है आपका रस्ट यानी कि जंग। अच्छा, एक चीज़ और जो यहाँ से क्वेश्चन आपके कई बार आपके रेलवेज़ में एस एस सीज़ में क्वेश्चन आ चुका है कि क्या होता है जब जंग का जो टुकड़ा, आयरन का जो टुकड़ा है जंग लगा हुआ, इसके इसमें जो चेंजेस होते हैं वो क्या आते हैं। तो जनरली चेंजेस क्या आते हैं गाइस, ये जो आयरन पहले रहता है अपनी प्रॉपर्टी लूज़ कर देता है, यानी कि कलर जो होता है इसका अब पहले ब्लैक होता है, उसके बाद जब ये केमिकल चेंज में यानी कि करोजन जब इसके अंदर होती है, रस्टिंग होती है, तो ये बदल जाता है ब्राउन कलर में। पहला चेंज ये आता है। दूसरा, ये भी आपके रेलवेज़ में आ चुका है कि जो जंग लगा लोहा है इसके भार में क्या परिवर्तन आता है। तो गाइस भार जो है यानी कि वेट बढ़ जाता है। जब आप किसी आयरन का छोटा सा टुकड़ा लेंगे, छोटे से स्ट्रिप लेंगे पत्ती के रूप में, तो जब आप उसका वेट करेंगे तो इसका वेट मान लीजिए वन ग्राम है, ठीक, लेकिन जब इसमें जंग लग जाएगा तो इसका वेट वन ग्राम प्लस में आ जाएगा, one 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 gram plus something में इसका वेट आ जाएगा, यानी कि वेट बढ़ गया। तो ये चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए, बेसिक चीज़ें हैं, और ये जनरली आपने शायद नहीं कहीं देखा होगा, और अगर, अगर आप जानते हैं तो इट इज़ गुड, अगर नहीं जानते तो यहाँ से आप देख सकते हैं। चलिए अब केमिकल इक्वेशंस पे आते हैं। तो आज का टॉपिक ही था हमारा केमिकल इक्वेशन, लेकिन हमने थोड़ी सी बातें जो बेसिक की तरफ मोड़ी जो आपको जाना ज़रूरी था। तो केमिकल इक्वेशन मीन्स व्हाट, किसी भी केमिकल रिएक्शन का जो रिप्रेजेंटेशन होता है वही आपका केमिकल इक्वेशन कहलाता है। केमिकल रिएक्शन यानी जो चेंजेस होते हैं, केमिकल चेंजेस, वो किस तरीके से हो रहे हैं उन्हीं का रिप्रेजेंटेशन केमिकल इक्वेशन कहलाता है। अच्छा, अब बात करते हैं फिजिकल जो जो फीचर्स होते हैं केमिकल इक्वेशन के वो, तो जो फिजिकल जो फीचर्स होते हैं केमिकल इक्वेशन के उसके बारे में बात कर रहे हैं हम। तो फॉर एग्जांपल आपके पास एक प्रोडक्ट है ए और बी, जब इन्होंने रिएक्ट करा तो एक सब्सटेंस बनाया सी, ठीक। तो ये जो होते हैं जो जो आपके लेफ्ट साइड में लिखे रहते हैं ये सारे आपके प्रोडक्ट कहलाते हैं, ठीक। और ये जो होते हैं जो आपके एरो के राइट साइड में लिखे जाते हैं इन्हें हम रिएक्टेंट बुलाते हैं। और ये जो एरो है ये दिखाती है कि किस डायरेक्शन में रिएक्शन हो रही है। फॉर एग्जांपल एरो आपकी इधर भी जा रही है और इधर भी जा रही है, दैट मीन्स कि जो आपकी रिएक्शन है वो रिवर्सिबल है, ठीक। यानी कि कोई फिजिकल चेंज हुआ जहाँ पर रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बना और प्रोडक्ट से फिर रिएक्टेंट में बन सकता है, तो ये कहलाता है आपका व्हाट, रिवर्सिबल रिएक्शन। चलिए एक और टर्म देखते हैं, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्केलेटल केमिकल इक्वेशन। तो क्या स्केलेटल केमिकल इक्वेशन होता क्या है?
पहले देखते हैं इसको। तो स्केलेटल केमिकल इक्वेशन मीन्स होता है कि किसी भी केमिकल इक्वेशन का सिंपली लिखा जाना, ठीक? जो रिएक्शन हो रही है वैसे हम लिख रहे हैं, लेकिन यहाँ पे बैलेंसिंग नहीं होगी, यानी जो आपकी स्केलेटल केमिकल इक्वेशन होगी वहाँ पे एटम्स बैलेंस नहीं होंगे। तो आप सिंपल वे में ये भी कह सकते हैं कि unbalanced chemical equation is called skeletal chemical equation. For example आप यहाँ पे देख रहे हैं M G plus O two, यानी कि जब मैग्नीशियम जब बर्न करता है एयर के साथ में तो बनता है मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो ये आपकी है क्या स्केलेटल केमिकल इक्वेशन क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपने देखा मैग्नीशियम का एक एटम है और ऑक्सीजन ये मॉलिकुलर फॉर्म में है, यानी कि दो एटम से बना हुआ है, और यहाँ पे जो मैग्नीशियम है वो एक है और ऑक्सीजन का एटम है दो, सॉरी एक है। तो यहाँ पे अनबैलेंस्ड है ना, लेकिन जब आप एम जी के आगे टू लगा देंगे तो यहाँ पे एम जी टू और यहाँ पे भी टू लगा देंगे तो यहाँ पे भी दो हो जाएगा मैग्नीशियम का एटम, यहाँ पे भी दो, और यहाँ पे भी ऑक्सीजन का दो एटम हो जाएगा और यहाँ पे भी दो। तो इस तरीके से बैलेंस्ड होती है केमिकल इक्वेशन, ठीक। तो ये आपकी कहलाएगी केमिकल इक्वेशन, और ये जो इक्वेशन जो अनबैलेंस थी ये आपकी कहलाएगी, ये जो आपकी अनबैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन है this is called skeletal chemical equation, ठीक है ना। तो चलिए अब बढ़ चलते हैं रिएक्शंस के टाइप में। तो गाइस सबसे पहले हम यहाँ पे रूट के बारे में बात करेंगे कि किस टाइप की इक्वेशंस होती हैं, और उसके बाद हम डिटेल में स्टडी करेंगे। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले आ, पहले बात करते हैं हम कंबशन रिएक्शन के बारे में। तो कंबशन टर्म दिया जाता है जलने को, ठीक है। जनरली जो डे टू डे लाइफ में कंबशन होता है, जैसे combustion of petroleum, combustion of hydrocarbons, ठीक है। तो ये जो हुआ आपका, ये कहलाता है जलना, जो टर्म है कंबशन को दिया जाता है। फॉर एग्जांपल ए बी जब रिएक्ट करा था ऑक्सीजन के साथ में तो बनाता है ए प्लस बी का ऑक्साइड, ठीक। यानी कि यहाँ पे आप ऑक्सीड ऑक्सीडेशन देख रहे हैं। ऑक्सीडेशन प्रोसेस के बाद ए बी जो है ओ टू के साथ में रिएक्ट करता है और बनाता है ए ए की ऑक्साइड और बी की भी ऑक्साइड। तो ये हुआ आपका कंबशन प्रोसेस। अच्छा, नेक्स्ट जो रिएक्शन है दैट इज़ कॉम्बिनेशन. तो कॉम्बिनेशन रिएक्शन मीन्स व्हाट? कोई भी दो रिएक्टेंट जब आप उसमें रिएक्ट करते हैं और बनाते हैं कंपोनेंट सी, यानी कि प्रोडक्ट सी, तो ये आपका कहलाता है कॉम्बिनेशन रिएक्शन। कॉम्बिनेशन मीन्स जुड़ना, तो ए और बी जुड़े और उन्होंने बनाया सी, ठीक। तो ये आपका कॉम्बिनेशन। थर्ड जो रिएक्शन है वो है डिकम्पोजिशन रिएक्शन। तो डिकम्पोजिशन रिएक्शन मीन्स होता है ए और बी जब डिकम्पोज हो जाते हैं, यानी कि सड़ना जो है, सड़ना या गलना या खराब होना, डिकम्पोज मतलब होता है। तो ए बी जो प्रोडक्ट है वो क्या हुआ, डिकम्पोज हो गया, खराब हो गया, और वो दो पार्ट्स में डिवाइड हो गया, ए और बी दोनों में। तो ये क्या कहलाता है आपका डिकम्पोजिशन रिएक्शन। डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन बहुत ही ज़्यादा ईजी है। डिस्प्लेसमेंट मीन्स होता है जगह बदलना, और रिएक्शन में भी बिल्कुल आप वही देखेंगे, यानी कि ए प्लस बी सी के साथ में जब रिएक्शन हुआ तो सी जो है वो ए के साथ में रिएक्ट कर की प्लेस पे चला जाता है, यानी कि डिस्प्लेस हो जाता है और बनाता है ए सी प्लस बी, ठीक। लास्ट है डबल डिस्प्लेसमेंट। अगर डिस्प्लेसमेंट एक जगह पे हो रही है, यानी कि सिर्फ सी ए के साथ में शिफ्ट हो रहा है और कोई शिफ्टिंग नहीं हो रही है, तो दिस इज़ डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। और डबल डिस्प्लेसमेंट कब होती है? जब दोनों रिएक्टेंट एक दूसरे के साथ रिएक्ट करके जो बनाते हैं वो होता है डबल डिस्प्लेसमेंट, यानी कि बी रिएक्ट करके चला जा रहा है सी के साथ में और डी चला जा रहा है ए के साथ में। तो यहाँ दो बार डिस्प्लेसमेंट हुई ना, तो this that is why this is called double displacement reaction. चलिए अब डिटेल में पढ़ते हैं। तो पहले बात करते हैं कॉम्बिनेशन रिएक्शन की। तो जब दो या दो से ज़्यादा रिएक्टेंट कंबाइन करते हैं और एक सिंगल प्रोडक्ट बनाते हैं तो ये कहलाता है कॉम्बिनेशन रिएक्शन। कैसे, चलिए आइए देखते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहले एग्जांपल आपकी कॉम्बिनेशन रिएक्शन का। ये है कॉम्बिनेशन रिएक्शन जहाँ पे दो एम जी रिएक्ट हुआ दो ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल, दोनों एक ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल के साथ में और बनाता है two M G O, that is magnesium oxygen या मैग्नीशियम ऑक्साइड, ठीक है, जो कि वाइट ऐश के रूप में होता है और यही कहलाता है मैग्नीशियम का जलना, ठीक है। तो ये क्या करता है, लिटमस पेपर को, रेड लिटमस पेपर को ब्लू में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है ना। नेक्स्ट पे आते हैं डिकम्पोजिशन रिएक्शन। तो हमने पढ़ा किसी चीज़ का ख़राब हो जाना, सड़ जाना या गल जाना, ठीक, यानी कि अपनी प्रॉपर्टी छोड़ देना और एक नई प्रॉपर्टी ले लेना, तो यही है डिकम्पोजिशन रिएक्शन। तो डिकम्पोजिशन रिएक्शन मतलब होता है एक सिंगल कंपाउंड का डिकम्पोज हो जाना या टूट जाना दो पार्ट्स में, ठीक है। तो ये कहलाएगा दो या दो से ज़्यादा पार्ट्स में, तो ये कहलाएगा आपका डिकम्पोजिशन रिएक्शन। जैसे two F E S O four यानी कि फेरस सल्फेट जो है वो डिकम्पोज हो जाता है, यानी कि थोड़ी सी हीट दी जाती है फेरस सल्फेट को, तो हीट के कारण इसमें बॉन्ड्स जो हैं वो टूट जाते हैं और बनता है फेरस ऑक्साइड, ठीक है। फेरस सल्फेट जब टूट जाता है तो फेरिक ऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाता है, प्लस सल्फर, सल्फर डाइऑक्साइड और सल्फर ट्राइऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक। तो ये आपका डिकम्पोजिशन रिएक्शन, यहाँ कंपोनेंट एक है और डिवाइड हो जाता है तीन पार्ट्स में, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। तो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन मीन्स होता है किसी भी रिएक्शन के अंदर किसी भी दो सब्सटेंसेस का चेंज, अपनी जगह छोड़ देना, ठीक है ना। तो जब भी ये कब होता है, जब एक रिएक्टेंट जो होता है वो लेस रिएक्टिव होता है और दूसरा रिएक्टिव ज़्यादा होता है, तो जो कम रिएक्टिव होता है वो जगह छोड़ देता है अपने कंपोनेंट को, और जो ज़्यादा रिएक्टिव होता है वो उसके पार्ट को अपने साथ में ऐड, ऐड कर लेता है, ठीक है ना। तो displacement reaction means what, a more reactive element displaces less reactive element from its aqueous solution. तो यहाँ पे आपने देखा कि रिएक्शन में जो एस ओ फोर है वो ज़्यादा रिएक्टिव है आयरन, तो उसके साथ में अटैच हो गया और बनाता है F E S O four. तो यहाँ सिर्फ एक बार डिस्प्लेसमेंट हुई, मतलब ये जो एस ओ फोर है एक बार डिस्प्लेस होकर आयरन के साथ में अटैच हुआ, तो ये कहलाएगा सिंगल डिस्प्लेसमेंट या सिर्फ डिस्प्लेसमेंट, ठीक।
लेकिन डबल डिस्प्लेसमेंट पे आते हैं, डबल डिस्प्लेसमेंट है क्या? तो जब डिस्प्लेसमेंट आपके दो पार्ट्स में होती है, ठीक, तो डबल डिस्प्लेसमेंट में मतलब aqueous solution of two ionic compounds react by exchange of their ions, यानी दो एक्वस सॉल्यूशन में जब रिएक्टेंट्स होते हैं और वो अपनी आयंस को चेंज करते हैं, जैसे ये आपका हाँ, बेरियम क्लोराइड है, ठीक है, और ये है आपका सोडियम सल्फेट। तो ये जो सल्फेट आयन है ये बेरियम के साथ में अटैच हो जाएगा और ये जो क्लोराइड आयन है वो एन ए के साथ यानी कि सोडियम के साथ साथ में अटैच हो जाएगा। तो यहाँ पे एक्सचेंज ऑफ आयंस इजीली आपको विजिबल है, ठीक, देख सकते हैं आप। तो यहाँ पे दो जगह डिस्प्लेसमेंट हुई और बेरियम क्लोराइड से बन गया बेरियम सल्फेट और सोडियम सल्फेट से बन गया सोडियम क्लोराइड, ठीक है। तो ये जो आपकी रिएक्शन है या ये कहलाएगी डबल डिस्प्लेसमेंट। अब आते हैं ऑक्सीडेशन रिएक्शन पे। तो गाइज ऑक्सीडेशन रिएक्शन जनरली आपको uh, देखने को नहीं मिलती है, लेकिन यहाँ पे मेंशन करना ज़रूरी है, ठीक। ऑक्सीडेशन रिएक्शन मीन्स होता है एडिशन ऑफ ऑक्सीजन और रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन, यानी कि किसी भी रिएक्शन में अगर ऑक्सीजन ऐड होता है या या हाइड्रोजन लूज होता है तो वो आपकी कहलाएगी ऑक्सीडेशन रिएक्शन, ठीक। और अगर आप इलेक्ट्रॉन भी किसी भी रिएक्शन में इलेक्ट्रॉन लूज करना देखते हैं तो that is also oxidation process. For example आप देख सकते हैं यहाँ पे मैग्नीशियम के दो एटम्स एक मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन के साथ में जब रिएक्ट करते हैं तो बनाते हैं एम जी ओ, ठीक। तो ये कहलाएगा आपका ऑक्सीडेशन प्रोसेस, क्योंकि ये जो ऑक्सीजन है ये गेन किया किसने, एम जी ओ ने, तो ये M G O, sorry M G है जो आपका यानी मैग्नीशियम, ये ऑक्सीडाइज हो गया ऑक्सीजन को लेकर के, तो this is called oxidation reaction. अच्छा, आपका ये रिडक्शन रिएक्शन क्या है? जब किसी भी रिएक्शन के अंदर किसी भी रिएक्शन के अंदर अगर हाइड्रोजन ऐड हो जाता है और ऑक्सीजन रिमूव हो जाता है, यानी कि ऑक्सीडेशन का बिल्कुल उल्टा, हाइड्रोजन ऐड हो जाता है और ऑक्सीजन निकल जाता है या फिर इलेक्ट्रॉन गेन कर लेते हैं, या सिंपल वर्ड्स में आप अगर ऑक्सीडेशन याद कर लें तो ऑक्सीडेशन जो होता है रिडक्शन का बिल्कुल उल्टा होता है, ठीक। तो ये हो जाएगा आपका रिडक्शन प्रोसेस। फॉर एग्जांपल ये कॉपर ऑक्साइड है, ठीक, या क्यूप्रस ऑक्साइड जब हाइड्रोजन के साथ में रिएक्ट कर दी है तो हाइड्रोजन अटैच हो जाता है ऑक्सीजन के साथ में और कॉपर अकेला हो जाता है, तो ये हो जाता है कॉपर प्लस एच टू, ठीक। तो ये होगा आपका रिएक्शन रिएक्शन। अगर किसी भी केमिकल इक्वेशन में ये ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों साथ में होता है, ठीक, तो वो आपकी रिएक्शन क्या कहलाती है, रेडॉक्स रिएक्शन, ठीक। चलिए देखते हैं रेडॉक्स रिएक्शन क्या होता है। फॉर एग्जांपल आपका ये है copper oxide, cuprous oxide plus hydrogen, ठीक, हाइड्रोजन गैस। तो जब ये क्यूप्रस ऑक्साइड को, जो कि एक सॉलिड कंपोनेंट है, ठीक, इसको हाइड्रोजन गैस के थ्रू हम क्या करवाते हैं, पास करवाते हैं यहाँ से, तो जो रिएक्टेंट मिलता है वो मिलता है कॉपर, कॉपर अलग हो जाता है और मिलता है वाटर, ठीक।
तो ये जो प्रोसेस है यहाँ पे आप ऑक्सीडेशन भी देख रहे हैं कैसे ये जो हाइड्रोजन है, सॉरी ये जो ऑक्सीजन है ये लूज़ कर देता है कॉपर और सिंगल कॉपर एटम में कन्वर्ट हो जाता है। तो क्योंकि इसने ऑक्सीजन लूज़ करा तो ये हो गया क्या, रिडक्शन, और यहाँ पे ऑक्सीजन गेन हुआ तो ये क्या हो गया, ऑक्सीडेशन। तो दोनों ही प्रोसेस एक ही रिएक्शन में हुआ, तो this reaction is known as redox reaction. अच्छा, एक और टर्म आपको पता होना चाहिए, एक्सोथर्मिक रिएक्शन और एंडोथर्मिक रिएक्शन, ठीक है। तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन मीन्स होता है किसी भी रिएक्शन के अंदर अगर हीट लग रही है, ठीक है, किसी भी रिएक्शन के अंदर जब भी कोई रिएक्शन होती है और उसमें लास्ट में हीट निकलती है तो वो कहलाती है आपकी एक्सोथर्मिक। एक्सो मीन्स बाहर और थर्म मीन्स हीट, यानी कि हीट का बाहर निकल जाना। तो किसी भी रिएक्शन के अंदर अगर हीट बाहर निकल जा रही है तो ये कहलाएगी आपकी एक्सोथर्मिक रिएक्शन। अगर रिएक्शन के अंदर हीट इवॉल्व हो रही है, जैसे कि आपने यहाँ पे इक्वेशन में देखा कि ये जो रिएक्टेंट है दोनों ने रिएक्शन किया और जो प्रोडक्ट आया प्रोडक्ट के साथ में हीट बाहर आई, तो ये हुई आपकी एक्सोथर्मिक रिएक्शन। लेकिन अगर यही हीट इस साइड में लिखी रहती, यानी कि लेफ्ट साइड में, तो इसका इसका मतलब कि आपकी रिएक्शन में हीट लगी है, यानी कि हीट एनर्जी इवॉल्व हुई है। अगर यहाँ एरो पे भी लिखी हुई है इट मीन्स कि हीट इवॉल्व हुई है। तो ये रिएक्शन क्या होता है आपका exo endothermic reaction. Endo means अंदर और हीट थर्मिक मीन्स हीट। तो एंडोथर्मिक मीन्स हीट का रिएक्शन में इवॉल्व होना और एक्सोथर्मिक मीन्स हीट का बाहर जाना, ठीक। अब बात करते हैं न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन की, ये भी आप सभी के लिए जानना ज़रूरी था। न्यूट्रलाइजेशन मीन्स होता है न्यूट्रल हो जाना, यानी कि ना एसिड रहना ना बेस रहना। तो यानी कि आप अब समझ चुके होंगे कि किसी भी एसिड का जब रिएक्शन होता है बेस के साथ में तो बनता है सॉल्ट और वाटर। तो यही सॉल्ट और वाटर बनना किसी भी एसिड और बेस के मिलने से जो केमिकल रिएक्शन होती है यही कहलाती है आपकी न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, ठीक है ना। फॉर एग्जांपल एच सी एल होता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड और ये रिएक्ट करता है एन ए ओ एच के साथ, दैट इज़ अ बेस. तो जब एक एसिड और बेस के साथ में रिएक्शन होता है तो बनता है सॉल्ट। सॉल्ट क्या होता है, एन ए सी एल, और ये जो एच टू है ये है वाटर। तो यही तो था न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। तो गाइस आज की वीडियो यहीं पे ख़त्म होती है। आई होप आपने वीडियो को एंजॉय करा होगा और कोई डाउट ऐसा है जो आपके मन में रह गया है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। आज का सेशन आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिख कर हमें मोटिवेट करें ताकि हम ऐसी वीडियोस आप सब आपके सब आप सबके सामने फिर से ले आ सकें। तो अगर आप TGT की TGT की प्रिपरेशन कर रहे हैं और ये वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं कुछ और कॉन्सेप्चुअल वीडियोज़ के साथ में, तब तक के लिए अमृता को दीजिए इजाज़त। Bye bye.